नमस्का, मैं उससी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं उन्होंने लिखा जर्खन में करम डाली भी सर्जन के दुरान हुए ददनाक हाथ से में कई बचियों की मिरित्यू का समाचार सुन कर बेहत ब्याथित हूँ दुख की इस घड़ी में सोकाकूल परीजनों के प्रती में गहरी सनवेदना ब्यक्त करता हूँ मालूम हो कि लाते हा जिले के बालू बाथाना छेत्र अंत्रगत बुकरू गाम में रेलवे सनवेदक की ओर से खोदे गए गढ़े को समय पर नहीं भरे जाने के कारण साथ बचियों की जान चली गई सिक्षको के परमोशन पर जल्द आएगा फैसला राश्टिये सक्षनिक महासंग माधमिक प्रकोष्ट जारखन की सनीवर को भी बैठक में सिक्षको की लंबित परोनती को लेकर इसकोली सिक्षायम सक्षरताविभाग का ध्यान आकरिष्ट कराने का निने लिया गया साथ ही अनुकमपा सिक्षको को यथा सिक्र ग्रेड वन से ग्रेड टू में परोनती दिलाने की मांग की जाएगी बतादे बैठक में एक कारिकरम के दोरान बित मंतिर रमेश्वर उराव एवं दिये गए ब्यान के बिरोध में महासंग ने सर्वसमाती से निंदा प्रस्ताव भी पारित किया जारखन के सभी जीलों में भाजपा का सेवा एम समरपन अभियान शुरू प्रधान मंतिर नायनमदी के जनम दिन के मौके पर 17 सितमर से परदेश के सभी 27 सांगठनिक जीलों वा 513 मंडलों में सेवा एम समरपन अभियान की सुरूआत की गई है बता दे 20 दिनों तक चलने वाले इस अभियान का सुभारम जारकन परदेश कर्याले में परदेश अध्यक्ष दिपक परकास ने किया मौके पर प्रधान मंतिरी के जीवनी परधारीत परदास नी एम नमो एप का भियोद घाटन भी किया गया कारकरम में पदमसिरी मुकुंज नायक और पदमसिरी बलबीर दत ने भी अपनी उपसित्ति दज कराई 8000 करमचारी करेंगे नेपाल हाउस का खिराओ नर एचे में कारेडत 8 हैर करमचारी सुमोर को नेपाल हाउस का खिराओ करेंगे बतादे अनुबंद कर्मियों ने बताया कि सरकार उनकी मांगों को लेकर उदासीन रवया अपना रही है इस कारण हम ऐसा करने को बाद यहाँ है बतादे कि राजे भर में अनुबंद पर कारण रहाँ इसके अलावे बेतन भी संगतियों को दूर करने को लेकर लंबी समय से मांग कर रहे है करम भी सरजन में मरने वालों को 10-10 लाख मुवजादे सरकार बीजेपी लातेहर के बालू मा थाना छेतर इस्थीत सेरे गाड़ा गाउं में करम डाल भी सरजन के दोरान तलाव में डूबने से हुई मौत पर भाजबा परदेश अध्यक्ष अमसांसत दीपक प्रकास ने सनवेदना प्रकट की है उन्होंने सरकार से म्रितकों के परिजनों को 10-10 लाख मुवजार आसी देने की मांग की है कहा कि इस घटना पर भारतिये जनता पार्टी सनवेदना प्रकट करती है ऐसे समय में भागवान उनके परिवार को या दुख साने की सकती दे उन्होंने कहा कि भाजबा मांग करती है कि सभी मिरितकों के परिवार को हमन सरकार 10-10 लाख रुपया का मुवजार दे लातेहर के साथ यूतियों के डूबने की घटना पर जाच का देश जारखन के लातेहर जीले में बेहत दुखत घटना घटी है पतादे करमा डाल का विसर्जन करने गई बालू मा थाना छेटर की सेरे गड़ा पंचायत अंत्रगत मनंडी ग्राम की साथ यूतियों की मौत तलाब में डूबने से हो गई है अब इस मामले में सीएम हिमाद सुरेन ने अपनी सन्वेदना जताते हुए दुख प्रकट कर सोक संत्पत परिवारों को इस समय पर दुख सहन करने की सक्ति देने की प्रतना की है उन्होंने कहा है कि लातेहर जी लेके सेरे गड़ा गाव में करम डाली विशजन की दुख साथ बचियों की डूबने से होई मौत की खवर सुनकर अस्तवध हुँ परमात्मा दिवंगत अत्मावों को सांती परदान कर सोक संपत परिवारों को दुख की घड़ी सहन करने की सकती दे साथ ही साथ उन्होंने उप विकास आयोक्त को इस मामले पर जाच करने का निर्देश भी दिया है जार्खन के 1102 केंद्र पर जेपेसी परिक्षा आज जार्खन लोक सेवा आयोक की साथ वी सन्योक्त सीविल सेवा प्रारांबिक परिक्षा राविवार को दो पालियों में होगी बतादे राजी के 24 जीलों में 1202 केंद्र पर होने वाली इस परिक्षा में सामिल होने के लिए 3,79 या 327 अभियारतियों को परवेस पत्र जारी किये गए हैं आयोक ने सभी परिक्षा रतियों को परिक्षा सुरू होने से आधे गंटे पहले परिक्षा केंद्र पर पहुंचने तथा निर्धारी सीट पर बैठने का सुझाओ दिया है बता दे परिक्षा सुरू होने के बाद परिक्षार्थियों को परिक्षा केंद्र में परवेस के अनुमती नहीं मिलेगी तामिलाडू से रेस्क्यू किये गया है पलामो और चात्रा के साथ बच्चे पलामू और चत्रा के साथ नवालिक बच्चों को रेस्क्यू कराकर रांची लाया गया बता दे CWC और समाज कलियन विभाग तमिलाडू सरकार ने बच्चों को उनके पिता के हाथो सोपा सभी रांची स्टेशनल पर सुबस साथ बजे हटिया धन्वाद एस्पेसल टेन से पहुँचे थे बता दे गरीब बच्चों को रांची से पलामू चत्रा तक जाने का भाड़ा तक नहीं था उन्हें समाजी करिकारता सपुर्वी टी एसी सदस्य ने सहयोग सोरूप पैसे दिये यहर इंडिया की हैदराबाद बिमान सेवा 20 सितंबर से यहर इंडिया की हैदराबाद रांची बिमान सेवा 20 सितंबर से शुरू होगी बतादे यत्रियों के लिए यह स्तेवा सप्ता में दो दिन सोमवार और बुद्वार को उपलब्ध होगी दिली से साम को 6 बच कर 15 मिनट आने वाला बिमान सप्ता में दो दिन हैदराबाद के लिए उडान भरेगा वहीं यह राची से बीरसा मुड़ा या रपोर्ट आने के बाद यहां से देर साम 7 बच कर 5 मिनट पर रवाना होकर रात 8 बच कर 55 मिनट पर हैदराबाद पहुँचेगा जारखन में 3 नए केस मिले है जो राची से है जारखन में कूल एक्टिव केस की संख्या 74 है भारत में 31,121 नए केस मिले है भारत में कूल एक्टिव केस की संख्या 3,24,850 है पीछडो को 36 परतिसत आरक्षन की मांग पीछडो को बढ़ाते हुए 36 परतिसत आरक्षन राई सरकार दे जारखन में गाओं के विकास के लिए काम करेगा HCL फाउंडेंशन जारखन में HCL फाउंडेंशन स्वाच, सिक्षा और आजीवका के छेतर में काम करेगा बतादे हजारी बाग के दारू, टाटी जहरिया और इचाक परखन से इसकी सुरुवात की गई है इसकूलो के अधारभूत संरचना, परयोकसलाओ, पुस्तकालाए और अन्य अधारभूत संरचना उपलवत कराने के दिशा में काम किया जाएगा वहीं गरामिन महिलाओं में सक्षर्टा दर बढ़ाने की सोर्यों और महिलाओं की अन्य समस्याए भी दूर की जाएगी बतादे फाउंडेंशन के अनुसार, दारू, टाटी जहरिया और इचाक परखन के 203 गाओं का चैन किया गया है जो समाज के निचले अस्तर पर है तेयस्वी आदव आई सियम हिमन से करेंगे मुलकात तेयस्वी आदव रविवार की सुबा मुख्य मत्र हिमन सिरन से मुलकात करेंगे इसके बाद वे हर्मू रोट के डीव डी इस्थीत करनीवाल हॉल में करेकरताओं को समोधित करेंगे यह पहली बार है जब तेयस्वी आदव जहर्खन रायत के करेकरताओं को समोधित करेंगे उनके आने का मुख्य उदेश जहर्खन रायत की 2024 के विधान सभा की चुनाओं की अभी से ही तैयारी करना है बता दे रायत जहर्खन अगामी 2024 के विधान सभा चुनाओं में पुरी मजबुति के साथ उतरेगा राजद ने दावा तो यहां तक कर डाला है की उसकी नजर सभी एकासी सीटों पर चुनाओं लड़ने की है रूपा तिर्की मौत ममला साहे वंज की महिला थानेदार रूपा तिर्की की संदिक्ध परिस्थिती में मौत ममले की जाच कर रही सीबियाई की टीम सनिवार को राज़ी के रातो इस्थित रूपा तिर्की की आवास पर पहुँची सीबियाई की टीम ने रूपा तिर्की की मा वा दोनों बहनों का ब्यान लिया CBI ने इस दोरान सोजनों से पुछा कि उन्हें क्यों ऐसा लगता है कि रूपा तिर्की की हत्या हुई है उन्हें क्यों नहीं लगता कि उन्होंने आत्मा हत्या ही की होगी उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि विधायक प्रतिनिधी पंकज मिश्रा के इसारे परूपातिर्की की हत्या की गई रांची के अठारा पर खंडो में विविकास कारेों की गति सोस्त पड़ गई थी बतादे कुरोना संक्रमन की गती धीमी पढ़ने से विभागों में काम रखतार पकड़ चुका है जीला परिशद में धीरे धीरे जोजनाओ पर अमल शुरू हो रहा है वहीं विभागे सुत्रों के मुताविक राचे जीला परिशद को केंद्र के 15 वे बित आयो के तहत बित वर्ष 2021 के तहत 18 पर खंडों के अलग अलग छेतरों में विकास कार्य करने के लिए लगभग 10 कोड़ रूपाय की रासी निर्गत होई है धन्यवाद